मैं मर्जो पना गोड़े ठक गे वे बैबैके हाई डब बुरा हाल की तप या बैबैके पड़ाई जाने पड़ाई जाने स्वेर तो लेके शाम तक है गोड़ कीते हैं में जुड़े पए है पता नी समझ ही नी हो ना पल्लय ही नी पढ़ा चलो आपका कलास बास स्टार्ट करिए हमारा सफर है जो इस वीडियो का स्टार्ट होता और जिसके अंदर हम आपको तीन में चीज़ें बताने वाले हैं हमारी טेक्स्ट फाइल के अंदर से तो गौर से सुनिए हम लोग करने वाले हैं first read function ke बारे में जानकारी, next read lines function के बारे में और finally हम लोग read line function के बारे में यहां पर जानेंगे यह तीनों function हमारी text file की backbone है और अगर यह तीनों function आपको आ गये तो आपको read करना यानि की file से data आ गया right और फिर आपका write ही रह जाएगा और वो भी हम लोग कर लेंगे तो चलिए किस तरीके से इन तीनों functions का अपना एक अलग-अलग use है text file के अंदर जिसका use करते हुए हम अपने data को read अब यहां पर हम क्या करते हैं यहां पर file लेते हैं ठीक है तो f is equal to open function का use करते हुए हम अपनी file उपर देखां यह file 2 के अंदर और file 2 ही ले ले लेते हैं इसमें data डाल देते हैं file 2.txt read mode में open कर लो file को by read is a by default mode and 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 अब यहां पर हम क्या करेंगे print और print के अंदर हम यहां पर देंगे हाँ तो file हमने लिख ली अब हम यहां पर देखें सबसे पहले read का मतलब बताते हैं तो read क्या करेगा कि जैसे हमने लिखा file.read अब यह क्या करता है character by character आपकी पूरी file है जो read कर लेगा ठीक है पूरी file आपकी read कर लेगा और read करके इस data के अंदर डाल देगा अब इसके बारे में चीजें ध्यान से सुनें read function character by character आपकी फाइल को read करता है अब हमने इस function के parameter में कुछ नहीं दिया है it means यह पूरी file एकक करके उसका character सारी file string की form में हमारी data के अंदर डाल देगा तो data का अगर type जानोगे तो वो बताएगा कि इसका type है string तो अब हमने इसके अंदर कुछ नहीं लिखा है it means हमारी file के अंदर क्या है twinkle how I लिखा हुआ है तो यही print हो जाएगा as it is अब मैं ऐसा करती हूँ कि मैं इसके अंदर बोलती हूँ कि मुझे दो character तो यानि कि रीड करके data में पहुंचा देगा और उसको print करा देगा समझ में आई चीज अगर हम पूछते हैं कि इसके अंदर type क्या है तो यह क्या बताने वाला है इसका type है string यहाँ पर समझ में आई चीज राइट तो अगर हम यहाँ पर कह दें इसका type है हमारे पास में data और अगर हम data को यहाँ पर दुबारा से read करते हैं तो आप देखे कि क्या होने वाला है मैंने क्या किया मैंने क्या किया फाइल हमारी start होती है और यह दो character read कर लेता है क्या करता है दो character read करता है तो हमारी फाइल में data कुछ यह पढ़ा हुआ है तो दो character read करके T और W अब फाइल का pointer W और I क के बीच में है तो वहां से वो दो कैरक्टर रीड करेगा तो आई और इन यह चला जाएगा डेटा के अंदर और यह प्रिंट हो जाएगा हमारे पास में अब मान लीजे मैं एक बार और यही कर देती हूं तो क्या होने वाला है तो क्या होगा सबसे पहले फाइल जीरो पॉज आई बात समझ में तो फाइल हमारी रीड होते होते जाए जा रही है आगे क्या हमने पहले दो कैरेक्टर रीड किये फिर उसके अगले वाले दो कैरेक्टर फिर उसके अगले वाले दो कैरेक्टर फिर उसके अगले वाले दो रीड करके हमने डेटा के अंदर भीजती है और तो वो हम यहां पर print करा रहे हैं, ठीक है, अब मान लेजे हम 3 लिखेंगे, तो वो 3 character read करेगा, तो अब इस case में क्या हो रहा है, हम क्या करें, 3, 2, 2, तो अब क्या हो रहा है, पहले 3 character read होंगे, तो पहले T हुआ, W हुआ, I हुआ, अब उसके बाद में क्या लिखा है, जितने भी number लिखोगे न, ये उतने character read कर देगा, अब मैं मैं क्या करती हूँ, मैं इसमें लिख देती हूँ, दोसों, उतने तो character है नहीं, उस case में ये जितने character है, उतने print करा देगा, यानि कि आपकी file के अंदर जो कुछ है, वो सारा कुछ print हो जाएगा, क्या बात समझ में आई आई आपको, तो ये हमारा read है यहाँ पर, read character by character read करता है, string की form में read करता है, जितने character आपको read कराने हैं, आप उतने ही number इसके parameter में लिखते हूँ, अब मैं इसका थोड़ा सा आपको यहाँ पर ppt के थुरू समझा देती हूँ, फिर हम आएंगे read line और lines के उपर, तो चलिए, अब हमारे पास में happy नाम की फाइल के अंदर ये कुछ data पढ़ा हुआ है, अब हमने क्या किया read, तो इसने क्या किया हमारी full file read कर दी, यानि कि character by character, एक एक करके सारी चीजें print कर दी इसने, अब हमने लिखा 5, तो ये क्या करेगा, जहाँ पर आपकी फाइल का pointer है, कहाँ पर है, जहाँ पर भी है, वहाँ से ये आगे 5 character read करेगा, ठीक है, तो 5 character of the file from the current position, current position R mode के अंदर है आपकी file open, तो current position यानि कि जब शुरू करोगे आप अपनी file को, start करोगे, तो वो 0 पर ही होगी position, आपकी file जब R mode में open होती है, तो file का pointer कहाँ पर होता है, 0 पर, तो वो 0 से आगे 5 character आपको read कर देगा, या फिर जहाँ पर भी है, वहाँ से आगे 5, जैसे मैंने किया था न, read, 3, फिर read, 2, read, 2, तो जहाँ पर है, वहाँ से आगे की बात है, जो हो रही है, अब हमने उतने number दे दिये, जितने character हमारी file के अंदर है ही नहीं, ऐसे case में, वो जितने हैं, उतने character, यानि कि full file आपकी print हो जाएगी, अब इसके अंदर देखें क्या होगा, read 5, यानि कि file का pointer का position कौन सा है, file शुरू हुई है, तो of course 0 पर होगा, तो वहाँ से 5 character read कर लिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, अब हमारी file का pointer कहाँ पर है, यहाँ पर मुझूद हो चुका है, के और L के बीच में, ठीक है, अब हम वहाँ से आगे जाते हैं और 20 character read करते हैं, तो वह वहाँ से आगे 20 character read करेगा, तो हमारी file का pointer यहाँ पर था, एक सेकिन रुको, कहाँ पर, यहाँ पर, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सतरा, अठारा, उननिस, बीस, ठीक है, तो यह इतना हमारा read हो जाएगा, यहाँ पर देखो space भी है, तो space भी count होता है, समझने वाली बात यह भी है, यहाँ पर, क्या आप कही comma और space को छोड़ दो, भई, वो तो character है, वो तो हिस्सा है आपकी string का, तो उनको आप कैसे छोड़ सकते हो, कोई भी special symbol हो, space हो, comma हो, सारे count होते हैं, अक्सर यह बच्चे पूछते हैं, class के अंदर, तब मैं आपको specially बता रही हूँ, तो वो वहाँ से आगे 20 character read करेगा, यानि कि पहले उसने 5 किये, फिर उसके आगे के 20 character read होंगे, अब देखे क्या होगा, अब हम file को read कर रहे हैं, अच्छा, यहाँ पर read line का use है, मैं पहले आपको इसको practically बता दे करती हूँ, फिर मैं आजाओंगी, और फिर हम इस PPT के तुरू कर लेंगे, तो चलिए, पायचाम पर जंप करते हैं, तो यह आपने सीखा read का, read कौन सी form के अंदर read करता है, text file, sorry, string के अंदर, अब मैं करती हूँ read line का यहाँ पर, ठीक है, तो हमने read line सिर्फ इतना लिखा, अब यह क्या करने वाला है, मैं इसके अंदर कोई और data डाल दो, अब यह देखिए, मेरी फाइल के अंदर lines कितनी है, तो आप count करो, एक, दो, तीन, चार, आपको होगे मैं, चार lines है, बहुती बढ़िया वापिस आएंगे, अब देखिए, मैं इसको जब read कर रही हूँ, प फाइल की beginning में, शुरू-शुरू में, ठीक है, तो अब हम इसको run करते हैं, तो देखे, इसने क्या किया, एक line read करके दे दी, पहली line के अंदर क्या था, just there was twinkle, तो मैं इतना कहना चाह रही हूँ, कि हमारी file open हो गई, और उसके अंदर, जब हम read line का use कर रहे हैं, तो वो एक single line आपको read करके दे रहा है, एक line उसने read की, उसको कैसे पता चला कि एक line है, क्योंकि जैसे ही हमारी एक line खतम होती है, और हम enter करते हैं, तो यहाँ पर एक new line character generate होता है, और वो वहीं तक मान लेता है, कि यह एक line है, अब जैसे कि मैं इसका use दूसरी बार करती हूँ, गौर से स पर एक line रीड की, अब वो दूसरी line रीड करने की starting पर है, तो यहाँ पर data जो हमारा है, अब वो दूसरी line रीड करेगा, और print हम data कर रहे हैं, तो उसके अंदर पहली line के दूसरी line, अफकॉर दूसरी line होगी, तो पहले तो क्या हुआ, अगर मेरी file ये वाली है, तो पहले हम अब हम दूसरी line की starting में आ चुके हैं, अब हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर read कर रहे हैं, फिर से, फिर से वो एक line read करेगा, so that time it will print how I, अगर मैं in between भी ये print करती, तो वो ऐसा print करता, पहले twinkle वाली line print करता, फिर how I वाली line है, जो print करेगा, इस तरीके से, ठीक है, इसने उपर twinkle भी क्या होगा, अब देखें, इसके बीच में space जो आ रहा है, how you can remove it, आप यहाँ पर end का use करिए, क्योंकि new line character भी तो है, ठीक है, तो हम end का use करते हुए, इसके बीच का जो space है, line है, उसको खतम कर सकते हैं, right, अब देखें, सुनिये बात गौर से, अगर मैं यहाँ पर read line के अंदर लिख देती हूँ, दो, तो वो क्या करेगा, वो यह करेगा, कि वो जो एक particular line है, कौनसी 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 twinkle, उस एक line के दो character read करके print करा देगा, यानि कि इसमें भी जो आपका written type होगा, that will be a string, तो अगर मैं इसको print करती हूँ, तो इस answer will be tw here, did you get that guys, क्या चीज कहने की कोशिश की जा रही है, कोशिश आपको सिर्फ इतनी कही जा रही है, यहाँ पर, कि अब इसने क्या किया, TW, अगर मैं यहाँ पर लिख देती, क्या, तीन, तो आप गौर से सुनिए, वो शुरू के तीन character read कर देता, मैं, अगर हम 300 या 3000, 3000 कुछ ऐसा लिख रहे हैं, तो व इतने हैं, उतने प्रिंट करा देगा, बट उससे जादा नहीं कराएगा, क्योंकि read line का मकसद सिर्फ इतना सा है, कि वो एक line ही प्रिंट कराता है, I hope यह चीज समझ में आ गई होगी, अब हम जंप करते हैं, और इसका type जान लेते हैं, मैंने इसका type वैसे verbally बोल करके बतातो दिया है आपको कि यह string ही रिटन करता है, ठीक है, तो एक बार इसके भी हम लोग चीजे हैं, जो कॉर लेते हैं, तो देखिए, हमने क्या किया, हमने कहा read line, तो यह क्या करेगा, सिर्फ एक single line read करके देगा, ठीक है, जहां तक उसको new line character नहीं मिल जाता, So, in this case, it will print only a single line, अब देखिए, आगे चली, आगे चली, हमने एक line read कर ली, अब हम यहां पर पहुंच चुके हैं, अगली line तक, तो यह अगली line read करेगा, और वो data में डालेगा, और वो हम print करेंगे, तो in this case, हमारे पास, एक second रुकिए, ऐसे और ऐसे print हुआ, ठीक है, अब मैंने आपको बताया है, बीच का space कैसे remove करते है, and के through, we can remove it, ठीक है, तो अब अगर हम इसके अंदर डालते 5, तो यह उस particular line के आगे के 5 character read करके data में put कर रहा है, और हम उसको print करा रहे हैं, अगर हमने 5000 डाल दिये, that means वो exceed कर रहा है, उतने तो character उस line में है ही नहीं है, तो ज जितने character है, उतने print होंगे, return time will be a string type, right, अब हम read lines की बात करते हैं, उसके लिए जम करेंगे, practical करके देखते हैं सबसे पहरे, तो हम पहुंचे सीधा सीधा पायचाम के उपर, अब हम यहाँ पर remove करके सिर्फ एक अक्षर लिखते हैं, वो है s, run करने से पहले आपको बता that will be a list, right, तो यह हमें list में data written करके देखा, अब हमारा जो सारा का सारा data आया, किसके अंदर, इसके अंदर, data के अंदर, वो सारा list की form में आ चुका है, तो आप देखिए, उसमें क्या हुआ, हमारी पहली line, पहला पहला, जो है, list का element बन गे, दूसरी line, दूसरा, तीसरी line, त दूसरी, चौथा, चौथा, तो चार line थी, तो यहाँ पर list के चार ही element बन चुके है, पूरी list हमारी divide हो चुकी है, किसके अंदर, list के elements के अंदर, यानि कि list बन चुकी है, अब अगर मान लीजिए, मैं यहाँ पर देती हूँ 3, तो यह क्या करेगा, यह यह करेगा, कि जो आ 3 character नहीं, यह आपको वो पूरी की पूरी line ही written करके दे देगा, यानि कि 3 character किसके अंदर आ रहे हैं, सिर्फ इस पहले element के अंदर आ रहे हैं, आप कोगे T, W और I, तो यह T, W, I नहीं परिंट कराएगा, यह पूरा twinkle, यानि कि twinkle आपकी line है ना एक, अगर मैं ऐसा लिखती ह मैंने twinkle is लिखा, या कुछ भी लिखा, तो देखो, यह पूरी line बनगी twinkle is, तो वो क्या करेगा, जब मैं यह वाला case कर रहे हूं, कौन सा read lines 3, तो यह पहले पहले उसके 3 character नहीं परिंट कराएगा, यह पूरी line कौन सी twinkle is परिंट कराने वाला है, कैसे S, अब देख लीजे मैं इसका is हटा देती हूं, ताकि हमें गिनने में कोई problem ना है, इसके अंदर character कितने है, तो आपको देखो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, तो अब मैंने अगर मान लो इसके अंदर 6 दिया, तो भी यह क्या करेगा, एक line प्रिंट कराएगा, क्योंकि उतने में ही उसके characters आ रहे हैं, बट जैसे ही मैंने इसके अंदर 8 दिया, तो 6 तो इसके खुद के character होगे, तो दो बाद में वो अगले वाली line को ले लेगा, तो अब इसमें क्या आएंगे, 2 elements of your list, समझ में आई चीज, तो character की बात नहीं होती यहाँ पर, ठीक है, अगर मैंने यहाँ पर लिख दिया, मान लो 20, तो 20 में जितने characters आपके आ रहे होंगे, उतने elements प्रेंट करा देगा, list के, उतनी lines प्रेंट हो रही है, अच्छल में, समझ में आई चीज, यहाँ पर characters की बात नहीं होगी, आपका answer character के अंदर नहीं आएगा यहाँ पर, ठीक है, तो चलिए, अगर यह चीज आपको समझ में आ गई, तो हम इसके poll करके देख लेते हैं, यहाँ पर, sorry, poll नहीं, हम इसके, जो है, PPT के अंदर जो हमने किया है, वो हम देख लेते हैं, देखे, हमने किया, read lines, तो यह हमें list के अंदर answer है, जो return करके देखा, पूरी list आपकी, पूरी file आपकी list बन चुकी होगी, ठीक है, अ अब इसके अंदर हम एक-एक करके lines प्रिंट करा सकते थे, तो मैं इसको अगर loop के थूरू समझाओ, तो इसके अंदर हमारी पूरी list आचुकी है, एक-एक element of our list, अब list में loop का use कैसे करना है, यह आपको बखूबी पता है, तो वो क्या करेगा, एक-एक line of our list will be printed, बीच में ज फिर भी मन में कोई doubt रहता है, तो आप comment section के अंदर डालो, और हम आपके doubt है, जो solve करेंगे, and use करिए code LALIVE, बिल्कुल आप इस code का use करते हुए, जो है, unacademy पर जो अभी चल रही plus classes है, और unacademy पर चल रही free classes है, उनके अंदर entry पा सकते हो, so like करिए, share करिए, subscribe करिए channel को भी तो मिलते हैं आपको अगले वीडियो के अंदर, बाबाई